Hello everyone, this is Surbhi, welcome to Study Hacks. कैसे हो सब? आई होप आप लोग सब ठीक हैं, अपनी स्टडी को अच्छे तरीके से कवर अप कर रहे हैं। आज का जो डिस्कशन रहेगा 25 मई का, इंपॉर्टेंट रहेगा आपके एग्जाम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से। आइए आज का डिस्कशन हम लोग स्टार्ट करते हैं, एक डे से शुरुआत करेंगे जिसका नाम है यहाँ पे world thyroid awareness day. Thyroid mostly जो है इसकी प्रॉब्लम सिक्सटी, सिक्सटी फाइव से अबव जो रहते हैं, ठीक है, उनको प्रॉब्लम देखने को मिलती है स्पेसिफिकली। तो ये ऑब्जर्व किया जाता है 25 मई को एवरी ईयर, ताकि हम अवेयरनेस को फैला सकें, स्पेशली थायराइड डिजीज़ से रिलेटेड क्या क्या इसके सिम्टम्स है, कैसे इसको प्रिवेंट किया जा सकता है और कैसे क्या क्या इसके ट्रीटमेंट्स हैं। क्योंकि कई लोग जो है अवेयर नहीं है कि अगर ये बीमारी हो गई है डॉक्टर को दिखाते भी नहीं है और अवेयर भी नहीं है कि कैसे हम लोगों ने इसका ट्रीटमेंट करवाना है डॉक्टर के पास जाके। तो बेसिकली इसी पर्पज़ को लेके यहाँ पे वर्ल्ड थायराइड डे जो है, अवेयरनेस डे जो है स्पेसिफिकली यहाँ पे जो है, यहाँ पे सेलिब्रेट किया जाता है। डे जो है ये एग्जिस्टेंस में कब आया? 2008 में आया। प्रपोजल जो किया गया by the European thyroid association के द्वारा, क्लियर। तो ये जो रिपोर्ट है पब्लिक हेल्थ अपडेट ग्लोबली जो की गई उसमें 200 मिलियन पीपल जो है, मोर देन 200 मिलियन पीपल जो है एस्टिमेट लगाया गया है कि उनको थायराइड की प्रॉब्लम है और 50% जो है ऐसे केसेस हैं जो डॉक्टर के पास नहीं गए हैं। क्लियर। थीम इंपॉर्टेंट है, it's not you it's your thyroid. Clear. तो यहाँ पे आप देख सकते हैं थायराइड बेसिकली गले में, यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे प्रॉब्लम देखने को मिलती है। कई बार ये कैंसर का रूप भी ले लेता है। तो कुछ भी ऐसी प्रॉब्लम आए, छो-, थो-, थोड़े बहुत आपको सिम्टम्स भी दिखे तो आप डॉक्टर के पास जाएं ताकि इसका ट्रीटमेंट सही तरीके से हो सके और इस बीमारी को प्रिवेंट किया जा सके। यहाँ पे बात की जा रही है, काफ़ी क्यूट टर्टल है ये, क्लियर। तो यहाँ पे बेसिकली टर्टल डे के बारे में ही बात की जा रही है। तो टर्टल डे जो है यहाँ पे 23 मई को एवरी ईयर सेलिब्रेट किया जाता है। तो बाय दी यहाँ पे अमेरिकन टर्टल्स, टर्टल्स रेस्क्यू के द्वारा यहाँ पे जो एक नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन है उनके द्वारा इस डे को रिकॉग्नाइज़ किया गया ताकि हम अवेयरनेस फैला सकें स्पेशली लोगों में कि कैसे हमने आज के टाइम में टर्टल्स को क्या करना है, यहाँ पे प्रोटेक्ट करना है, क्योंकि इनकी जो पॉपुलेशन है बहुत ज़्यादा कम हो रही है, इनका जैसे कि इनका शिकार किया जाता है बहुत सारे प्रोडक्ट्स बनाने के लिए, तो इस चीज़ को रोकना है। क्लियर। टर्टल्स जो है और यहाँ पे एक इम्पोर्टेंट रोल प्ले करते हैं अगर इकोलॉजिकल डिज़ाइन ऑफ अर्थ की बात करें। यहाँ पे इसकी थीम है everyone to love and save turtles. तो काफ़ी ज़्यादा क्यूट यहाँ पे टर्टल है, क्लियर। तो इस पिक्चर में भी आपको एक प्यारा सा क्यूट सा टर्टल दिख रहा है। तो इंपॉर्टेंट है ये डे आपको याद रखना है और इसकी थीम भी आप लोगों को माइंड में रखनी है, क्लियर। नेक्स्ट यहाँ पे बात की जा रही है ग्लोबल हेल्थ लीडर अवार्ड्स के बारे में। अभी हाल ही में ही आशा वर्कर्स को, आशा की फुल फॉर्म तक पूछ ली गई थी यहाँ पे, अ, पीसीएस में, पंजाब पीसीएस में। तो आशा वर्कर्स की जो फुल फॉर्म है ये भी आपको याद रखनी है, accredited social health activist worker.
तो इसकी फुल फॉर्म ध्यान में रखिएगा, अगर पीसीएस में पूछी गई है तो वन डे एग्जाम में भी पूछी जा सकती है। तो वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के जो डीजीज है, director generals global health leader awards, India के जो आशा वर्कर्स हैं अमंग सिक्स विनर्स को यहाँ पे अवार्ड दिया गया है ग्लोबल हेल्थ लीडर अवार्ड का, क्योंकि कोविड के दौरान आशा वर्कर्स के द्वारा भी बहुत बहुत सारा जो है इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया गया, लोगों की मदद की गई। क्लियर। तो ऑनर किया गया वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा जो specially director generals global health leader award 2022 के, क्योंकि इनके द्वारा क्रूशियल रोल जो है वो प्ले किया गया हेल्थ केयर फैसिलिटीज़ के लिए, स्पेशली ग्राउंड वाले एरिया में, यानी कि रूरल एरिया में, गाँव वाले एरिया में। और यहाँ पे एफर्ट्स लगाए गए कोरोना वायरस जब पैंडमिक था हमारी कंट्री में। यहाँ पे देख सकते हैं घर घर जाके लोगों का चेकअप किया गया कोविड से रिलेटेड। यहाँ पे बात करते हैं हम वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन की। सेवन अप्रैल को इसको फाउंड किया गया और सेवन अप्रैल को हम वर्ल्ड हेल्थ डे भी सेलिब्रेट करते हैं। तो 1948 में इसका फॉर्मेशन हुआ। ये यूनाइटेड नेशन की स्पेशलाइज्ड एजेंसी है। हेडक्वार्टर आज के टाइम में जनेवा स्विट्जरलैंड में है। आज के टाइम में हेड कौन है? टेड्रोस एडोनोम। ओके, तो डायरेक्टर जनरल आप बोल सकते हैं इनको। Parent organisation United Nation Economic and Social Council है। तो ये वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट थे जो आप लोगों को याद रखने हैं। नेक्स्ट यहाँ पे इंपॉर्टेंट बात यह है कि क्वारंटाइन कंपलसरी किया गया है कौन सी कंट्री में? बेल्जियम में। कौन सी बीमारी से रिलेटेड? वो है मंकी पॉक्स से रिलेटेड। मंकी पॉक्स से रिलेटेड मैंने अलग से वीडियो बनाई है, प्लीज़ उसको जाके देख लीजिएगा। और यहाँ पे इस लेक्चर में भी इसका रिवीजन करवा दूंगी। क्लियर। तो यहाँ पे बेल्जियम की हम लोग पहले लोकेशन देख लेते हैं। तो बेल्जियम जो है आप देखें यहाँ पे ये हमारी कंट्री, ठीक है। तो यहाँ पे फ्रांस है, तो फ्रांस से आपको यहाँ पे यहाँ पे बेल्जियम देखने को मिलेगा। अगर जूम मैप की बात करें वहाँ पे भी देखें, यहाँ पे ये बेल्जियम है। तो ब्रुसेल्स इसकी क्या है, इसकी कैपिटल है। जर्मनी, नीदरलैंड, यहाँ पे फ्रांस जो है इसको कंट्री की बॉर्डर टच करते हैं। और यहाँ पे आप देख सकते हैं नॉर्थ सी है, डेनमार्क और यहाँ पे यूके है। क्लियर। तो फ्रांस और इंग्लैंड के बिटवीन में कौन सा चैनल देखने को मिलता है ये आप लोग बताइएगा, तो कमेंट सेक्शन में इसका आंसर ज़रूर दीजिए। अब हम बढ़ते हैं अपने टॉपिक की ओर। क्वारंटाइन यहाँ पे कंपलसरी किया गया है, स्पेशली बेल्जियम फर्स्ट कंट्री बन गई है वर्ल्ड की जहाँ क्वारंटाइन कंपलसरी हो गया है, स्पेशली जो मंकी पॉक्स पेशेंट्स हैं उनके लिए। बेल्जियम जो है उनके द्वारा ट्वेंटी ट्वेंटी वन डेज़ का क्वारंटाइन कंपलसरी किया गया है मंकी पॉक्स पेशेंट्स के लिए। अगर यहाँ पे आफ्टर, क्योंकि चार केसेस देखने को मिले इस डिजीज़ के, उसके बाद यहाँ पे जो है ये चीज़ें जो है वो कंपलसरी कर दी गई हैं। Belgian Institute of Tropical Medicine जो है काफ़ी ज़्यादा ये लार्जर आउटब्रेक हुआ इस कंट्री में। और यहाँ पे जो है अगर बात करें वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के, उनके द्वारा रिपोर्ट किया गया total 92 confirm monkey pox cases and 12 different countries में 28 सस्पेक्टेड हैं केसेस अंडर द इन्वेस्टिगेशन चल रहे हैं। केसेस जो है मंकी पॉक्स के कंफर्म किए गए स्पेशली यूके में, Portugal, Sweden, Italy, Spain, France, Belgium, Germany, US, Canada, Australia as reported as by the Saudi gazettes. Clear. अब हम मंकी पॉक्स के बारे में थोड़ी डिटेल में डिस्कस करते हैं। ये एक जूनोसिस डिजीज़ है, यानी कि एक जानवर से डिजीज़ ये ट्रांसमिट होती है। तो रिसेंटली ही हेल्थ अथॉरिटीज़ जो हैं यूके की, उनके द्वारा कंफर्म किया गया था ये केस मंकी पॉक्स, और ये वायरल इन्फेक्शन है सिमिलर जैसे स्मॉल पॉक्स था। क्लियर। तो यहाँ पे जो है individual who recently travel to that country from Nigeria, वहाँ से ये मंकी पॉक्स का ये जो प्रॉब्लम है देखने को मिली। तो जूनोसिस डिजीज़ है, पहले तो आप लोगों ने ये याद रखनी है, ट्रांसमिट होती है ये ह्यूमन टू एनिमल। सिम्टम्स इसके सिमिलर है जैसे स्मॉल पॉक्स पेशेंट्स के देखने को मिले, क्योंकि अब स्मॉल पॉक्स के जो केसेस है वो बहुत ही ज़्यादा कम आ रहे हैं। तो यहाँ पे इराडिक्शन की बात करें स्मॉल पॉक्स की, कब किया गया इसको, यानी कि इसको ख़त्म, ये बीमारी कब ख़त्म हुई थी स्मॉल पॉक्स 1980 में। Subsequent cessation of smallpox vaccination emerged as the most important of orthopox virus. अगर बात करें ऑर्थोपॉक्स वायरस की तो इसमें फोर स्पीसीज रहती है इन्फेक्ट ह्यूमंस की, स्पेशली अगर देखें तो वायरोला स्मॉल पॉक्स जिसको बोलते हैं, मंकी पॉक्स, वेसिनिया, इसमें इंक्लूड है बुफेलो पॉक्स भी एंड काउ पॉक्स भी। मंकी पॉक्स जो वायरल जूनोटिक डिजीज़ है, प्रीमियरली यहाँ पे ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट एरिया में ये अकर होता है, specially central and west Africa. तो मंकी पॉक्स वायरस इन्फेक्शन जो है डिटेक्ट किया गया ये स्पेशली पहले स्क्वेरल्स में, स्क्वेरल्स यानी कि जो गिलहरियाँ रहती हैं, गैम्बियन पोस्ट रैट में, dormice and some species जो रहती हैं मॉन्कीज़ की उनमें। मोंकी पॉक्स, मोंकी पॉक्स की अगर बात करें तो मोंकी पॉक्स ये वायरस है, एक कारण आप बोल सकते हैं, जो मेंबर है ऑर्थोपॉक्स वायरस जीन्स का in the family of pox viridae. तो फैमिली जो है कौन सी फैमिली से निकल के आता है ये, ये भी याद रखना है। अगर मैं यहाँ पे बैकग्राउंड की बात करूँ तो मोंकी पॉक्स, मोंकी पॉक्स जो इन्फेक्शन है ये फर्स्टली डिस्कवर किया गया यहाँ पे 1958 में डिस्कवर किया गया था। तो आउटब्रेक हुआ पॉक्स लाइक डिजीज़ यानी कि कॉलोनीज जो रहती है मोंकीज़ में, और रिसर्च किया गया स्पेशली यहाँ पे इसका नाम दिया गया मोंकी पॉक्स। सिम्टम्स क्या है मोंकी पॉक्स के, यहाँ पे अगर देखें तो स्टार्टिंग में फीवर, रैशेज होते हैं, क्लियर, यहाँ पे सूजन सी हो जाती है, लिम्स में यहाँ पे पेन होती है। तो यहाँ पे लिम्स टू स्वेल यानी कि लिम्स जो है उसमें भी स्वेलिंग होती है with small pox does not, क्योंकि स्मॉल पॉक्स में ऐसी चीज़ नहीं देखने को मिलती थी कि लिम्स में स्वेलिंग नहीं होती थी, ये थोड़ा सा डिफरेंट है, क्लियर। अगर बात करें इसके सिम्टम्स की तो मोंकी पॉक्स जो है सेवन टू फोर्टीन डेज लग जाते हैं इसके सिम्टम्स के लिए। टिपिकली यहाँ पे tenth of the people ill with monkey pox may die, यानी कि यहाँ पे जो है बहुत सारे लोगों की इस बीमारी से रिलेटेड जो है चीज़ें अगर देखें तो लोगों की जान भी गई है। तो मोस्ट डेथ जो है अकरिंग देखने को मिली जो यंगर एज ग्रुप्स हैं आज के टाइम में। वैक्सीन या वैक्सीन जो है यूज़ की गई ड्यूरिंग स्मॉल पॉक्स इराडिक्शन, यानी कि स्मॉल पॉक्स को ख़त्म करने के लिए वैक्सीन या वैक्सीन को यूज़ किया गया था। तो एराडिक्शन प्रोग्राम चलाया गया ताकि प्रोटेक्ट किया जा सके मंकी पॉक्स को।
तो ये था इंपॉर्टेंट टॉपिक, आई होप आपको ये क्लियर हुआ होगा। तो यहाँ पे एक क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन का आंसर ज़रूर दीजिएगा। कंसीडर करने आपने फॉलोइंग डिजीजेस, तो यहाँ पे सही ऑप्शन बताना है। तो डिप्थेरिया, सेकंड है चिकन पॉक्स, थर्ड है स्मॉल पॉक्स। इसमें से कौन सी डिजीज़ जो है जो इराडिक्ट हो चुकी है हमारी कंट्री से, ये आप लोगों को बताना है। तो ऑप्शन ए है one and two only, option B है थ्री ओनली, ऑप्शन सी है one two and three, option D है नन। तो none of the above option D है। तो इसमें से सही आंसर कौन सा है कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। तो लोकेशन आप लोगों ने याद रखनी है बेल्जियम की, तो आसपास की कंट्रीज़ के बारे में भी थोड़ी जानकारी रखें, क्लियर। तो मैप बेस्ड क्वेश्चंस आपसे पूछे जा सकते हैं। तो इंडिया के संदर्भ में भी आपको याद रखना है कि बेल्जियम जो है कहाँ पे सिचुएटेड है। तो ये था इंपॉर्टेंट सेशन हम लोगों का आज का। तो आई होप आपको ये क्लियर हुआ होगा। जो आपकी जो अलग-अलग से जो टॉपिक्स की वीडियो आती है वो आ जाएगी टाइम पे, क्लियर। तो thank you for watching my video. जय हिंद।